अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इजी और बहुत tasty सेवई की खीर की recipe लेकर आई हूँ। बहुत जल्दी बन जाता है और इसमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए हुए सेवई का खीर बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सेवई का खीर बनाने के लिए हमने ये मोटी वाली सेवई का इस्तेमाल किया है, पतली वाली सेवई नहीं लेना है। देखिए, मोटी वाली सेवई जो नूडल्स टाइप का होता है वो लेना है और उसे इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़ लेना है। देखिए, तो सारे सेवई को हमें तोड़ लेना है। ड्राई फ्रूट्स जो भी आप खाते हैं, जो पसंद करते हैं वो ले लीजिएगा। मैंने यहाँ काजू, पिस्ता, बादाम, किशमिश, चिरौंजी और ड्राई नारियल लिया है। सबको कट कर लेंगे। कट करके जब तक मैं कट कर रही थी, मैंने चूल्हा पे दूध बॉईल करने के लिए डाल दिया था। दूध बॉईल हो गया, अब इसमें हमें डाल देना है सेवई। जो सेवई हमने तोड़ के रखा था उसे डाल देना है। अब हम फ्लेम कर देंगे लो, लो फ्लेम में इसे थोड़ी देर पकने देंगे। साथ ही साथ थोड़ी देर जब ये पक जाएगा, एक डेढ़ मिनट, तो इसमें हमें डाल देना है कटा हुआ सारा ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे ताकि सेवई के साथ ड्राई फ्रूट्स भी गल जाए। फ्रेंड्स, ये खीर बहुत ही tasty बनता है और बहुत जल्दी बनता है। दस मिनट में ये खीर बनके रेडी हो जाएगा। आप सबसे पहले दूध बॉईल करने के लिए डाल दीजिए चूल्हा पे। उसके बीच में आप सेवई को तोड़िए या ड्राई फ्रूट्स कट कीजिए कीजिए। जब तक आपका दूध बॉईल होगा आप वो सब काम कर लीजिए। जैसे दूध बॉईल होगा सेवई डाल दीजिए, ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए। लो फ्लेम में पाँच छः मिनट तक पकने दीजिए और उसके बाद फिर से हम मीडियम फ्लेम कर देंगे और तब तक पकाना है जब तक सिवई अच्छे से गल ना जाए। उसके बाद चीनी डाल देंगे, तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल दीजिए और खुशबू के लिए इलायची पाउडर डाल देंगे और केवड़ा वाटर डाल देंगे। अब इसमें हमने ये मावा डाला है, इस तरीके से हाथ से एकदम चूर चूर करके। मावा डालने से आपका खीर जो है गाढ़ा हो जाएगा। ये ऑप्शनल है, आपके पास नहीं है तो आप मत डालिए। मावा की जगह पे आप पे मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बिना मिल्क पाउडर और मावा का भी ये बहुत ही tasty बनता है। इसको थोड़ी देर और पकने देंगे अच्छे से। देखिए, इसमें थोड़ा गाढ़ापन आ गया है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये और गाढ़ा हो जाएगा, क्योंकि अभी ये गर्म है तो पतला लग रहा है। ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा हो जाएगा। आप इसे ठंडा करके सर्व कीजिए, ये बहुत ही tasty लगता है। तो इसे आप डिश आउट कीजिए, ड्राई फ्रूट से गार्निश कीजिए। कोई भी मेहमान आए या अपने परिवार वाले को खिलाइए, सब बहुत ही पसंद से खाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे जो नए हैं, जिन्होंने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड्स, आप अपना वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दें, हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है। फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.